Hello friends, welcome to special study. Friends, आज हम लोग बात करेंगे दो अंकों की किसी भी संख्या का स्क्वायर आसानी से निकालें मात्र दो सेकंड में, क्योंकि कई स्टूडेंट ऐसे हैं जिनको स्क्वायर याद करना कठिन पड़ता है और कई बार एग्ज़ाम में स्क्वायर नहीं याद होने के कारण क्वेश्चन छोड़ देते हैं। तो आज आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि आप किसी भी दो अंकों की संख्या का स्क्वायर कैसे आसानी से निकाल सकते हैं, एग्ज़ाम टाइम में भी निकाल सकते हैं, क्योंकि आपको केवल दो सेकंड या तीन सेकंड में निकालना सिखाऊंगा कि आप कैसे निकाल सकते हैं किसी भी संख्या का स्क्वायर, ठीक है। तो चलिए देखते हैं। दोस्तों, मैं इतना जानता हूं कि आपको एक से बीस तक या एक से दस तक के स्क्वायर आसानी से याद हो जाते हैं, ठीक है। लेकिन उसके आगे की बात करूँ, जैसे एग्जांपल चवालीस का, तिरपन का, पिचासी का, इन संख्याओं का स्क्वायर याद करना थोड़ा कठिन पड़ जाता है और इसके कारण एग्ज़ाम बच्चे, एग्ज़ाम में बच्चे क्वेश्चन छोड़ देते हैं, ठीक है। क्वेश्चन सॉल्व करना तो आपको मैं बताऊंगा आसानी से आप कैसे निकाल सकते हैं। जैसे एग्जांपल के तौर पे मैं आपको मैं बताऊं कि चवालीस का स्क्वायर क्या होगा, ठीक है। तो चवालीस का स्क्वायर क्या होगा आपको मैं जानता हूँ नहीं पता होगा, तो मैं यही ट्रिक आपको आज इस वीडियो में बताऊंगा। तो क्या करना है, ट्रिक क्या है कि ये जो चवालीस लिखा है तो चार का क्या स्क्वायर होगा, सोलह। इस चार का स्क्वायर क्या होगा, सोलह होगा। तो ये हमारी संख्या क्या आ गई, सोलह सौ सोलह, ठीक है। आप करना कुछ नहीं है, जो चार चार लिखा है ना, डबल चार, इसका आपस में मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा, चार चौक सोलह आ जाएगा, ठीक है। अब इस सोलह का दो के साथ मल्टीप्लाई कर देंगे, सोलह दोनों बत्तीस। अब इस जो बत्तीस आया है, ठीक है, उसको क्या करेंगे, इसमें ऐड कर देंगे एक संख्या छोड़ के, ठीक है। तो छः दो और एक तीन, छः और तीन नौ और ये एक, तो क्या आया उन्नीस सौ छत्तीस, जो कि चवालीस का स्क्वायर होता है, चौवालीस का वर्ग होता है। आपको देखने में ऐसा लगता होगा कि ज़्यादा टाइम लग रहा है, लेकिन जब इसकी प्रैक्टिस अच्छी तरीके से हो जाएगी ना, तो आप दो से तीन सेकंड में निकाल सकते हो। एग्जाम्पल के तौर पे आपको मैं करके बताता हूँ फिर से। जैसे चवालीस का स्क्वायर निकालना है, ठीक है, करना कुछ नहीं है, चार का स्क्वायर निकाला सोलह, चार का स्क्वायर सोलह, चार चौक सोलह, सोलह दोनों बत्तीस, ठीक है। इसको इसमें ऐड कर दिया, छः दो और एक तीन, छः और तीन नौ, उन्नीस सौ छत्तीस, ये इस प्रकार से निकल गया है। चलिए आपको मैं और एग्जांपल दे के समझाता हूँ। फिर मैं बात करूँ पिचासी का स्क्वायर, ठीक है। ये बहुत बड़ी बड़ी संख्या है जिसका स्क्वायर याद करना कठिन पड़ता है बच्चों को। देखो पिचासी का स्क्वायर, ठीक है, वही ट्रिक है अपनी, क्या करेंगे, पिचासी लिखेंगे, पाँच का स्क्वायर कितना होता है पच्चीस, आठ का स्क्वायर कितना होता है चौंसठ, ठीक है। कुछ नहीं करना है, पाँच दोनों दस और दस दोनों बीस, ठीक है। इसको इसमें ऐड कर देंगे एक संख्या छोड़ के, पाँच दो चार और दो छः और ये छः, कितना आ गया छाछठ पच्चीस, ठीक है। यही हमारा पिचासी का स्क्वायर होता है। चलिए और भी संख्या मैं आपको बताता हूँ, जैसे एग्जांपल के तौर पे और देख लेते हैं, चौरानवे का स्क्वायर, ठीक है, चौरानवे का स्क्वायर क्या होगा? देखिए चार का स्क्वायर कितना होता है? सोलह, नौ का स्क्वायर होता है इक्यासी, ठीक है। करना कुछ नहीं, नौ चौक छत्तीस, छत्तीस में दो का गुणा कर देंगे, ठीक है, तो कितना आएगा? बहत्तर आएगा। बहत्तर को एक संख्या छोड़ के इस संख्या में ऐड कर देंगे छः, दो और एक तीन, सात और एक आठ, और ये आठ, यही हमारा किसका स्क्वायर हो जाएगा? चौरानवे का स्क्वायर है, ठीक है। चलिए और भी उदाहरण के साथ समझाता हूँ, जब तक आपको दिमाग में नहीं आ जाता है, आपको समझ में नहीं आ जाता है, वैसे ही तरीके से आपको मैं एग्जांपल दे के और समझाता हूँ। जैसे मान लो बात करते हैं, किसकी बात करें, चलिए बात कर लेते हैं अट्ठाईस की, ठीक है। अट्ठाईस का स्क्वायर क्या होगा, इसका स्क्वायर क्या होगा? तो देखिए आठ का स्क्वायर कितना होता है? सोलह, दो का स्क्वायर कितना होता है? चार, ठीक है, तो ये चार लिख दिया। आप क्या करेंगे, आठ दोनों सोलह और सोलह दोनों बत्तीस, तो इसको एक संख्या छोड़ के लिख देंगे छः, दो और एक तीन, चार और तीन सात, तो यही हमारा सात सौ छत्तीस किसका स्क्वायर हो गया, अट्ठाईस का स्क्वायर हो गया है। उम्मीद है कि आपको समझ में आ रहा होगा। चलिए एग्जाम्पल के तौर पे और ले सकते हैं। जैसे मान लो मैं बात करूँ उन्नीस का स्क्वायर, तो उन्नीस का स्क्वायर देखते हैं, एक बार फिर से आसानी से समझाने का प्रयास करता हूँ। नौ का स्क्वायर कितना होता है? इक्यासी, एक का स्क्वायर कितना होता है? तो एक होता है, ये हमने लिख लिया। अब क्या करेंगे, नौ का एक में मल्टीप्लाई करेंगे, क्या आया नौ, और नौ का दो में मल्टीप्लाई किया तो नौ दोनों अट्ठारह, एक संख्या छोड़ के लिख दिया, एक आठ और आठ सोलह, दो और एक तीन, ये तीन सौ इकसठ किसका स्क्वायर हो गया है, उन्नीस का। तो फ्रेंड्स उम्मीद है कि आपको समझ में आया होगा। अगर नहीं समझ में आया तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वैसे भी मैं आपको एग्जाम्पल के तौर पे कुछ एग्जाम्पल देता हूँ जो कि आपको प्रैक्टिस करना है, ठीक है। उदाहरण के लिए तिरतालीस का स्क्वायर निकालना है, ठीक है, आपको निकालना है अट्ठाईस का स्क्वायर, तिरानवे का स्क्वायर, आपको निकालना है छियासी का स्क्वायर, ठीक है, और एक और संख्या ले लो पचपन का स्क्वायर, ठीक है। तो इनके आपके स्क्वायर निकालना है, ठीक है, पांचों संख्या के। अगर आपको नहीं समझ में आया तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, मैं फिर से आपको समझाने का प्रयास करूँगा, ठीक है। और एक और मैं आपको ट्रिक दूसरे वीडियो में बताऊंगा कि किसी भी संख्या, दो अंकों की संख्या में अगर पाँच दिया है, ठीक है, तो उसको आप आसानी से कैसे सॉल्व कर सकते हैं, स्क्वायर निकाल सकते हैं, उसको मैं नेक्स्ट पार्ट में लेके आऊँगा वीडियो, वो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एग्ज़ाम में काफ़ी मदद करेगा। तो चलिए, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि इस वीडियो पे ऐसे ही इंपॉर्टेंट और बेहतरीन वीडियो मिलती रहती है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। All the best.